हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा Nabeel है। आज हम लोग कंपेयर करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर iPhone 15 Plus को Google Pixel 8 Pro के साथ। ये दोनों डिवाइसेस मेरे खरीदे हुए हैं और मेरा जो ओपिनियन है इस वीडियो के अंदर ये बिल्कुल भी बायस नहीं रहेगा, क्योंकि मुझे किसी से कुछ फ़ायदा नहीं है इसमें। गूगल ने मुझे यहाँ पे तोहफे में फ्री में दिया होता या कुछ पैसे दिए होते या एप्पल ने ये चीज़ की होती तब मैं किसी का साइड लेता तो बात समझ में आती, लेकिन यहाँ पे किसी का साइड लेने की बात नहीं है। जो भी रहेगा फेयर कंपैरिजन रहेगा। आपको समझ में आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ में आता है तब भी अच्छी बात है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आपको फ़र्क पड़ेगा अगर आप डालने वाले हो एक फ़ोन के पीछे नाइन्टी थाउजेंड से लेके वन लाख रुपीज़, तो कौन सा आपको इनमें से लेना चाहिए आपको समझ में आएगा इस वीडियो को देख के। Google Pixel 8 Pro, इसका Pricing पहले देख लेते हैं। तो इसका प्राइस है एक लाख सात हजार रुपए, नाइन थाउजेंड रुपीज का आईसीआईसीआई का कैशबैक इंस्टेंट आपको इस पे देखने मिलता है, जिसके बाद ये नाइन्टी एट थाउजेंड रुपीज का हो जाता है। लेकिन इसमें एक ही Strorage वेरिएंट आता है वन ट्वेंटी एट जीबी का। वहीं पे iPhone 15 Plus जो है ये आपको एमआरपी है एटी नाइन नाइन हंड्रेड, यानी कि नाइन्टी थाउजेंड, फाइव थाउजेंड रुपीज का कैशबैक आता है, कभी कभी सिक्स थाउजेंड रुपीज का भी, और eighty four eighty five thousand rupees में आराम से ये मिल जाता है, ये भी वन ट्वेंटी एट जीबी के लिए। लेकिन इसमें आप एडिशनल पैसा और डालेंगे, दस हजार रुपए और डालेंगे तो यहाँ पे Google Pixel 8 Pro के प्राइस में ही आपको ये टू फिफ्टी सिक्स जीबी में मिल सकता है। तो यहाँ पे डेफिनेटली 15 Plus के पास एडवांटेज है। Design बिल्ड लुक्स, इसके बारे में बात करें तो देखिए यहाँ पे ये टिपिकल एप्पल का Design है। आईफोन में जो आपको देखने मिलता है इस बार फ्रॉस्टेड मैट फिनिश वाला बैक है और एल्यूमिनियम में सेम कलर के आपको साइड इसमें देखने मिलते हैं। रही बात Pixel 8 Pro की, तो यहाँ पे आपको गूगल फैमिली का लुक देखने मिलता है। ये भी बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छा दिखने वाला डिवाइस है। इसमें ये ब्लू कलर बहुत अच्छा लगा मुझे और इसका लुक भी काफी यूनिक है। इसके साइड्स एल्यूमिनियम के है लेकिन ये शाइनी है। बैक ग्लास इसका भी फ्रॉस्टेड मैट फिनिश वाला है। अब देखिए गाइस, लुक्स तो सब्जेक्टिव होते हैं, किसी को 15 Plus पसंद आ सकता है, किसी को Pixel 8 Pro, लेकिन क्योंकि आईफोन इतने पॉपुलर है तो यहाँ पे आपको 15 Plus के अंदर एक अप मार्केट वाली फील आ सकती है, क्योंकि लोग जानते हैं ये फोन कितने का है। वहीं पे Pixel 8 Pro जो है काफी यूनिक Design के आता है, तो एंड्रॉइड फोन्स के अंदर काफी स्टैंड आउट करता है और जिन लोगों को पता है उनको पता है कि पिक्सल जो है वो क्या चीज होती है। रही बात आईपी रेटिंग की, तो दोनों ही IP68 certified है, लेकिन iPhone 15 Plus जो है ये 6 मीटर पानी तक जा सकता है, वहीं पे Pixel 8 Pro जो है ये 1.5 मीटर्स तक। अब बात करते हैं दोस्तों Displays की, तो यहाँ पे दोनों ही फोन के जो Displays है ये 6.7 इंचेस के Displays है। 14 Plus के अंदर आपको ये डायनामिक आइलैंड देखने मिलता है, वहीं पे Pixel 8 Pro में मिलता है ये पंच होल वाला Display. Pixel 8 Pro का जो Display है ये 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला एक LTPO panel है, यानी कि काफी लो रिफ्रेश रेट तक भी जा सकता है। और ये Display जो है ये एक ऑलवेज ऑन Display भी है। लेकिन यहाँ पे जो 15 Plus का Display है ये 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाला है और ये फिक्स रिफ्रेश रेट है। तो यहाँ पे एक let down वाली चीज हो जाती है इसमें, अगर आपको आदत है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाली तो 15 Plus में आपको मुश्किल आ सकती है, थोड़ा सा आपको जो है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाले फोन से ये स्लो लगेगा स्क्रोलिंग वगैरह के मामले में। Pixel 8 Pro का जो Display है ये 15 Plus के Display के मुकाबले ज्यादा ब्राइट है। 15 Plus में आपको 2000 निट्स की ब्राइटनेस देखने मिलती है पीक, वहीं पे Pixel 8 Pro में आपको ये ब्राइटनेस जाती है 2400 निट्स तक, और पिक्सल डेंसिटी भी जो है Pixel 8 Pro में ज्यादा है, तो बेटर Display जो आता है वो Pixel 8 Pro में आपको देखने मिलता है। तो Display के मामले में Pixel 8 Pro ही विनर है। अब अगली चीज के बारे में बात करते हैं जो है फेशियल अनलॉकिंग। अब Pixel 8 Pro में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर तो मिलता है, जो सबसे फास्टेस्ट तो नहीं है when compare to other Android phone जो सेम प्राइस में आपको मिलते हैं, लेकिन ये एक चीज यहाँ पे दी हुई है जो कि आईफोन में नहीं आती। लेकिन दोनों में जो फेशियल अनलॉकिंग है इससे आप बैंक ऐप्स को जो है लॉक अनलॉक कर सकते हैं, जो कि दूसरे एंड्रॉइड फोन्स में पॉसिबल नहीं है। ये चीज Pixel 8 Pro में गूगल ने दिया है। लेकिन यहाँ पे आईफोन के पास एडवांटेज है, क्योंकि अगर एकदम अंधेरा है रूम में और बिल्कुल भी लाइट नहीं है, उसमें 15 प्लस जो है ये अनलॉक करेगा आपके फोन को। Pixel 8 Pro में अनलॉकिंग पॉसिबल नहीं होती, क्योंकि जो डायनामिक आइलैंड है इसमें प्रॉपर हार्डवेयर दिया हुआ है फेशियल अनलॉकिंग के लिए और ये ज्यादा सिक्योर भी। तो ये कंप्लीटली आप पे डिपेंड करता है, बस ये डिफरेंस था तो मैंने सोचा आपको बता दूं। गाइस हम लोग टेक्नोलॉजी के बारे में बात करें और टेक्नोलॉजी ने लाइफ को बहुत ही आसान कर दिया है, right from ordering food to investing on your finger tips. और टेक्नोलॉजी का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है क्रिप्टो करेंसी एंड वेब 3.0। और क्रिप्टो करेंसी, ब्लॉकचेन और एनएफटीज के बारे में कौन नहीं जानता आज। अपने पिछले वीडियो में मैंने एम्फेसिस दिया है क्रिप्टो करेंसी और ब्लॉकचेन इंडस्ट्री के ऊपर, और काफी लोगों ने क्रिप्टो से काफी पैसे भी बनाए हैं, चाहे वो डायरेक्टली क्रिप्टो में इन्वेस्ट करना हो या उससे रिलेटेड कोई चीज में। आई होप आपने भी शुरू कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तब भी कोई बात नहीं, मेरे पास एक काफी बड़ी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। तो एक प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है OKX, और OKX एक इनोवेटिव क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज है जो ऑफर करता है wide range of financial services, right from investing, trading and NFT products. चलो एक बात तो ये होगी कि आपको वेब थ्री के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए, पर खास बात यहाँ पे ये है कि इन्होंने एक वेब थ्री का कॉम्पिटिशन भी रखा है और ये ऑर्गेनाइज किया है स्पेशली वर्ल्ड कप के लिए, जहाँ पे क्रिकेट और वेब थ्री दोनों के फैंस पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आप दो लाख डॉलर तक रिवॉर्ड्स में जीत सकते हो। और इस कॉम्पिटिशन में आप पार्टिसिपेट करके एनएफटीज और लूट बॉक्सेस जीत सकते हो, और जिनके पास भी टॉप थ्री क्रिकेट टीम्स की एनएफटी रहेगी उनको एक स्पेशल प्राइज मिलेगा। और चिंता नहीं करना क्योंकि बाकी पार्टिसिपेंट्स को भी रिवॉर्ड्स मिलेंगे बाय डैप्स पार्टनर्स। आपको सिंपली साइन अप करके कुछ एक्टिविटीज करनी है। नंबर वन है क्रिप्टोपीडिया क्वेस्ट। इस पर आपको सिंपली जाकर टास्क कंप्लीट करना है। टास्क है complete task on OKX wallet, NFT, trade, DeFi और discover, complete task on partner dApps with OKX wallet. और ये डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। बहुत ही इजी टास्क है और ऑनेस्टली कोई भी कर सकता है इन्हें। आप जैसे जैसे टास्क कंप्लीट करेंगे आपको एनएफटीज और लूट बॉक्सेस मिलना शुरू हो जाएंगे, जिससे आपके दो लाख डॉलर तक का रिवॉर्ड जीतने के चांसेस और भी बढ़ जाएंगे। तो गाइस किस बात का इंतजार कर रहे हो, अभी जाओ पार्टिसिपेट करो इसमें। OKX वॉलेट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां से उसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लीजिए आप। वहां पे कुछ इजी टास्क कंप्लीट करो और get a chance to win amazing rewards. Let's celebrate crypto and cricket together. दोनों ही फोन्स के अंदर डुअल speaker आते हैं, इनकी speaker की लाउडनेस टेस्ट करते हैं। Pixel 8 Pro गया 84 डेसिबल्स तक मैक्सिमम। और यहाँ पे अगर आपको ऐसा लगता होगा किसी और वीडियो में आपने इसको देखा कि 87 तक भी गया, 86 तक भी गया, तो क्या होता है ये कोई जो है साउंड मेजरिंग डिवाइस तो नहीं है, लेकिन काफी एक्यूरेट है जरूर। लेकिन इसमें कुछ माइक्रोफोन्स वगैरह होते हैं एप्पल वॉच अल्ट्रा में, जो हो सकता है कभी मैंने हाथ से कवर किया होगा कभी नहीं। तो इस बार मैंने प्रॉपरली इसको पकड़ा था इस तरीके से ताकि कुछ भी कवर ना हो। और 15 प्लस जो है हमारा वो गया 85 डेसिबल तक। तो दोनों बहुत ही सिमिलर है और इसमें कोई भी एक जो है वो दूसरे से बहुत ज्यादा बेहतर नहीं है लाउडनेस के मामले में, लेकिन बेस वगैरह मुझे जो है वो 15 प्लस का बेटर लगा। अब यहाँ पे बात करें दोस्तों Performance के बारे में, तो iPhone 15 Plus के अंदर आता है ए सिक्सटीन बायोनिक चिपसेट और छह जीबी का रैम। Pixel 8 Pro के अंदर आता है टेंसर जी थ्री चिपसेट और बारह जीबी का रैम। अब यहाँ पे आपको छह जीबी का रैम के सामने बारह जीबी का रैम ऐसा लगेगा भाई डबल Performance तो निकाल के देना चाहिए। डे टू डे टास्क तो दोनों ही सही से कर सकते हैं, लेकिन अगर हम बेंच की बात करें जो हमको बताता है कि कितना डिफरेंस है दोनों के अंदर, तो सीपीयू के बेंचमार्क्स आपके सामने देख सकते हैं कितना ज्यादा पावरफुल है 15 plus Pixel 8 Pro के मुकाबले। और जीपीयू की अगर बात करें तो यहाँ पे ये स्कोर्स निकल के आते हैं। बहुत लोगों का बोलना है कि इस मामले में आप एंड्रॉइड और आईओएस को कंपेयर मत करना क्योंकि स्लाइटली अलग पैरामीटर पे दोनों कंपेयर होते हैं। मैं काम करता हूँ, आपको दूसरे एंड्रॉइड फोन के साथ ही इसका कंपेरिजन बता देता हूँ तो आपको समझ में आएगा ये कहाँ पे स्टैंड करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गैलेक्सी S23 अल्ट्रा इससे डबल स्कोर करता है जीपीयू के मामले में, और खुद गूगल के डिवाइसेस जो है पुराने वाले इससे बेटर परफॉर्म करते हैं। टेंसर जी थ्री चिपसेट जो है एक बहुत गलत डिसीजन है गूगल का इस फोन में देने का, इतना पैसा डाल के इतना खराब चिपसेट और इतना पुअर परफॉर्मिंग जीपीयू जो है यहाँ पे उन्होंने नहीं देना चाहिए था। Performance तो खराब है ही, हीटिंग भी ज्यादा करता है। अब गेमिंग की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो दोनों में आप गेम्स खेल सकते हैं, हाई एंड के गेम्स भी खेल सकते हैं। बैटल ग्राउंड इंडिया या पबजी की बात करें तो स्मूथ और एक्सट्रीम एफपीएस पे दोनों खेल सकते हैं इस गेम को। Pixel 8 Pro भी नया डिवाइस है, हो सकता है कि पबजी के डेवलपर्स जो है इसके लिए 90 एफपीएस का ऑप्शन एनेबल कर दे, लेकिन ये चीज 15 प्लस में पॉसिबल नहीं होगी क्योंकि इसका Display ही 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। बाकी गेमिंग के अंदर दोनों ही बेस्ट परफॉर्म करेंगे, स्लाइटली बेटर परफॉर्म करेगा 15 प्लस इसके ज्यादा पावरफुल जीपीयू की वजह से। अब Battery कैपेसिटी और चार्जिंग स्पीड्स की बात करते हैं तो Pixel 8 Pro के अंदर 5050 mAh कैपेसिटी की Battery है, वहीं पे 15 प्लस के अंदर 4382 mAh कैपेसिटी की Battery है। लेकिन यहाँ पे जो Battery लाइफ आपको मिलने वाली है वो मैक्सिमम Battery लाइफ आपको 15 प्लस निकाल के देता है, एंड दिस इज प्रूवन. आपने देखा होगा बहुत सारे Battery टेस्ट के अंदर कि ये फोन जो है विनर रहता है और Pixel 8 Pro इसका मुकाबला नहीं कर सकता। इसका चिपसेट भी उतना एफिशिएंट नहीं है और इसका ऑप्टिमाइजेशन भी उतना अच्छा नहीं है कि इतनी अच्छी Battery लाइफ निकाल के दे। तो Battery लाइफ के लिए आपको कोई फोन चाहिए तो वो 15 प्लस होना चाहिए। रही बात चार्जिंग स्पीड्स की, तो दोनों की चार्जिंग स्पीड काफी सिमिलर है। ये 27 वॉट्स तक जा सकता है और ये जो है 30 वॉट की चार्जिंग स्पीड आपको निकाल के दे सकता है। दोनों के अंदर वायरलेस चार्जिंग है, लेकिन Pixel 8 Pro में रिवर्स वायरलेस चार्जिंग है जिससे आप एयरपॉड्स वगैरह या दूसरे फोन को भी चार्ज कर सकते हो। वहीं पे 15 प्लस के अंदर आपको मैगसेफ की टेक्नोलॉजी मिल जाती है और मैगसेफ का अपना खुद का एक इकोसिस्टम है जिसके अंदर आप इस तरीके के Battery पैक्स पीछे चिपका के इसकी Battery लाइफ एक्सटेंड कर सकते हो। इस तरीके के कॉल रिकॉर्डर्स पीछे चिपका के जो है इसमें कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो और अनलिमिटेड एक्सेसरीज है इसके। तो Battery और चार्जिंग के मामले में मुझे जो विनर लगता है वो है 15 प्लस। अब वायरलेस टेक्नोलॉजी, सेंसर्स वगैरह में कुछ फर्क है क्या? तो यस, थोड़ा बहुत फर्क है। 15 प्लस में एप्पल ने वाईफाई 6 दिया है, 6E नहीं। वहीं पे Pixel 8 Pro में लेटेस्ट वाईफाई 6E आता है, तो वाईफाई 6E राउटर्स और वो इंटरनेट स्पीड आपके पास है तो Pixel 8 Pro पे आपको ज्यादा स्पीड देखने मिल सकती है। लेकिन 15 प्लस के अंदर सेकंड जनरेशन का अल्ट्रा वाइड बैंड चिपसेट है जिससे चीजों को लोकेट करना ज्यादा ईजी है। इसमें सैटेलाइट फीचर्स भी है for car crash detection, emergency SOS, जो अभी इंडिया में काम नहीं करेगा लेकिन फ्यूचर में आ सकता है। वहीं पे Pixel 8 Pro के अंदर ये टेम्परेचर सेंसर दिया है जिससे आप थर्मोमीटर वाला काम ले सकते हैं, अलग अलग चीजों का टेम्परेचर मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों UI की और ओएस की। तो ओएस अपडेट्स की अगर हम बात करें तो 15 प्लस पे आपको 5 से 6 साल के अपडेट्स, वहीं पे Pixel 8 Pro पे गूगल प्रॉमिस कर रहा है 7 ईयर के सॉफ्टवेयर अपडेट्स। ये गूगल के लिए और किसी भी एंड्रॉइड फोन मैन्युफैक्चरर के लिए पहली बार है ऐसा। इस मामले में कांटे की टक्कर जरूर है, लेकिन अगर आप ओएस अपडेट्स की बात करें तो इसमें विनर है Pixel 8 Pro। और रही बात UI की, तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों ही एकदम क्लीन UI के साथ आते हैं। आईओएस के अंदर भी कोई ब्लोटवेयर नहीं, कोई एड्स नहीं, पिक्सल के अंदर भी कोई ब्लोटवेयर नहीं, कोई एड्स आपको देखने नहीं मिलने वाले। अब ओएस आपको कौन सा पसंद है आपकी पर्सनल प्रेफरेंस जरूर है, लेकिन अगर फीचर्स की बात करें तो वो आपको iOS के अंदर ज्यादा देखने मिलेंगे when compare to Pixel 8 Pro। इसमें हर चीज आपको जो एप्लीकेशन वगैरह है वो डाउनलोड करने पड़ते हैं अलग से। और एक एंड्रॉइड फोन अगर आप ले रहे हो तो बेसिक आपके पास कॉल रिकॉर्डिंग तो होना चाहिए, जो कि इसके अंदर पॉसिबल नहीं है। iOS के अंदर भी नेटिव कॉल रिकॉर्डिंग नहीं आती है, लेकिन जब आप एक एंड्रॉइड लेते हो तो शायद उसमें वो चीज आप देख रहे होंगे। और iOS के अंदर ये शॉर्टकट्स एप्लीकेशन बिल्ट इन आता है, जिसके अंदर आप चाहे उतना कस्टमाइजेशन कर सकते हो। इसका कोई टक्कर का एप्लीकेशन जो है एंड्रॉइड के अंदर आपको देखने नहीं मिलता। रही बात UI जो है कितना पॉलिश्ड है, कितना अच्छा है, खूबसूरत है दिखने में, तो मुझे उसके अंदर iOS better लगता है। आपकी चॉइस कोई भी हो सकती है। अब बात करते हैं गाइस कैमरास के बारे में। तो Pixel 8 Pro के अंदर आपको पीछे ट्रिपल कैमरा का सेटअप मिलता है और इसका जो मेन सेंसर है ये 50 मेगापिक्सल का है। वहीं पे 15 Plus के अंदर डुअल कैमरा का सेटअप है और इसमें मेन सेंसर 48 मेगापिक्सल का है। फ्रंट फेसिंग कैमरा 15 Plus के अंदर 12 मेगापिक्सल और Pixel 8 Pro के अंदर 10.5 मेगापिक्सल का दिया हुआ है। अब ये तो सिर्फ नंबर्स की बात होगी, लेकिन जो एक्चुअल रिजल्ट है वो Camera Comparison में हमको देखने मिलेगा, तो चलिए वो करके देखते हैं। फ्रंट फेसिंग कैमरा से 4K 30 FPS पे वीडियो ले रहा हूँ दोनों फोन से। दोनों फोन ही 4K 60 FPS भी सपोर्ट करते हैं। बाकी आप आवाज़ पे ध्यान दो अभी फिलहाल के लिए, बाद में दूसरी चीज़ों पे ध्यान देना जब मैं वॉइस ओवर करके आपको बताऊंगा कि किसमें कौन सी चीज़ बेटर आई है। अभी फिलहाल आप फील्ड ऑफ व्यू देख लीजिए कि कितना जो है कौन सा फ़ोन कैप्चर कर रहा है, तो आपको समझ में आएगा कि अगर आप इसे व्लॉग करेंगे तो कौन सा फ़ोन आपके लिए बेटर रहेगा। और अभी फिलहाल जो है आप ऑडियो पे ध्यान दीजिए, आपको समझ में आएगा किसकी ऑडियो बेटर निकल के आती है। Pixel 8 Pro के अंदर एक वॉइस एनहांसमेंट नाम का फीचर है जिससे जो बैकग्राउंड नॉइज है वो सप्रेस करता है ये फोन। आवाज़ तो देखिए दोस्तों दोनों में बेहतरीन निकल के आती है, लेकिन वीडियो की जो क्वालिटी है वो 15 Plus में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा बेटर है। देख सकते हैं आप जब धूप पीछे से आ रही है, Pixel 8 Pro ने चेहरे का क्या हाल कर दिया, स्किन टोन पूरा जो है चेंज हो गया, सफेद हो गया, जबकि 15 Plus जो है बिल्कुल नेचुरल कैप्चर कर रहा है, स्किन टोन अपना जैसा रहता है वैसा, और अच्छी फ्रेश वार्मथ वाली इमेज जो है वो निकाल के दे रहा है iPhone 15 Plus। क्योंकि Pixel 8 Pro जो है चाहे धूप पीछे से आ रही हो सामने से आ रही हो वो अच्छा नहीं दिखता। और बहुत लोग बोलते हैं कि भाई उसमें HDR ऑन था, HDR वीडियो ऑन था। मैं बेवकूफ थोड़ी हूँ कि एक में HDR वीडियो ऑन रखूं, एक में HDR वीडियो ऑफ रखूं, दोनों HDR वीडियो सपोर्ट करते हैं, लेकिन मैंने वो काम यहाँ पे नहीं किया है, दोनों पे ऑफ है। 4K 30 FPS पे 15 Plus जो है ये ले सकता है सिनेमैटिक वीडियो जहाँ पे बैकग्राउंड ब्लर होता है, लेकिन Pixel 8 Pro में ये चीज़ पॉसिबल ही नहीं है। तो ये चीज़ जो है एक बहुत बड़ा लेट डाउन है एक ऐसे फ़ोन के लिए जिसका फोकस पूरा जो है कैमरा पे है। पिक्सल अपने कैमरास के लिए जाने जाते हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा मैं बोलूँगा जो है डिसअपॉइंटमेंट है यहाँ पे Pixel 8 Pro के मामले में, जहाँ पे ये एक फीचर इन्होंने नहीं दिया है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है ये, खास करके उन लोग के लिए जो फ़ोन का इस्तेमाल कैमरा के लिए करते हैं सबसे ज़्यादा। Video stabilization front facing camera में दोनों में अच्छी है, लेकिन 15 Plus में स्लाइटली बेटर है Pixel 8 Pro के मुकाबले। यहाँ पे आप साफ तौर पे देख सकते हैं। और जो मैं HDR वीडियो की बात कर रहा था, अपना प्रोजेक्ट ही HDR में है, तो HDR वीडियो यहाँ पे कैसे लगाऊं मैं, वीडियो जो है खराब हो जाएगी और उसको फिर HDR में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जिससे आपको एक्चुअल रिजल्ट मिलेगा नहीं।
तो ये आप मुझे देख रहे हो दोनों फोन के रियर फेसिंग कैमरा से 4K 30 FPS पे, दोनों ही 4K 60 FPS अपने सभी कैमरा से रिकॉर्ड कर सकते हैं, बट हम लोग इसको 30 पे रखते हैं अपना जो प्रोजेक्ट है उसका फ्रेम रेट मैच करने के लिए। और यहाँ पे जो ऑडियो क्वालिटी आपको सुनाई दे रही है उस पर ध्यान देना, उसके बाद वीडियो पे ध्यान देंगे हम आगे, क्योंकि ऑडियो जो है एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वीडियो का। ऑडियो सही नहीं है तो वीडियो आपकी खराब भी हो सकती है। तो इस तरीके की ऑडियो क्वालिटी आपको दोनों फ़ोन में देखने मिल जाएगी। बाकी ऑडियो का जो सिंबल है उस पर नज़र रखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा।
रियर कैमरा में भी ऑडियो क्वालिटी जो है दोनों में सेम ही निकल के आती है। रही बात पिक्चर क्वालिटी की, तो 15 प्लस में ही मुझे बेटर लगी और कलर्स भी जो है वो 15 प्लस ज्यादा अच्छे से एक्यूरेटली रिप्रेजेंट करता है। Pixel 8 Pro में कभी रेडनेस आ जाती है, कभी जो है फीकापन आ जाता है, जैसे धूप पीछे से आ रही है तो जो फ्रंट फेसिंग कैमरा में किया सेम चीज यहाँ पे भी आपको देखने मिलेगी। तो ये फ्लैगशिप जो कैमरा सेंट्रिक फोन होते हैं उनके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। फिर भी फ्रंट फेसिंग कैमरा के मुकाबले स्लाइटली बेटर है rear facing camera Pixel 8 Pro का, लेकिन 15 प्लस के लिए इट इज नो मैच. यहाँ पे 15 प्लस डेफिनेटली बेटर वीडियो निकाल के देता है फ्रंट और रियर कैमरा से। और रही बात सिनेमैटिक मोड की, तो Pixel 8 Pro rear camera में ये चीज सपोर्ट करता है और 15 प्लस भी सपोर्ट करता है, लेकिन यहाँ पे भी बेटर रिजल्ट्स आपको 15 प्लस में देखने मिलेंगे। एज डिटेक्शन वगैरह भी iPhone 15 plus में आपको बेटर देखने मिलता है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे पॉज करके मेरे फिंगर्स की तरफ, तो Pixel 8 Pro ने इसको बिल्कुल जो है कचरे जैसा कर दिया है। कहीं पे एज डिटेक्शन सही है, कहीं पे गलत है। 15 प्लस भी परफेक्ट नहीं है, लेकिन Pixel 8 Pro जो है उसके मुकाबले काफी वर्स है। वीडियो स्टेबलाइजेशन नॉर्मल वॉकिंग के टाइम पे बिल्कुल 4K 30 FPS में आपको 15 प्लस काफी बेहतर देखने मिलेगा। एक हाथ जो है स्क्रीन पे रख के देख लेना, एक एक वीडियो को वापस प्ले करके आपको समझ में आ जाएगा कि Pixel 8 Pro जो है यहाँ पे उतना स्टेबल नहीं है जितना 15 प्लस है। और action mode versus active stabilization में भी 15 प्लस विनर है। एक तो ये 2.8K में रिकॉर्ड कर सकता है, Pixel 8 Pro सीधा फुल एच डी प्लस पे चला जाता है, रेजोल्यूशन भी ज्यादा है, स्टेबलाइजेशन भी बेटर है। तो वीडियो के मामले में डेफिनेटली 15 प्लस जो है it is a king. Lens switching में तो आईफोन्स का कोई मुकाबला है ही नहीं। Pixel 8 Pro फुल झटके मार मार के अपने लेंस जो है वो चेंज करता है। तो आप जूम इन और जूम आउट करते हैं, वहीं पे 15 प्लस में ये जो ट्रांजिशन है बिल्कुल स्मूथ है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि एक लेंस से आप दूसरे लेंस पे स्विच कर रहे हो। तो ये खासियत होती है आईफोन्स की कैमरास की, खासतौर पे वीडियोस में। ऑटो फोकसिंग भी अगर आप देखें वीडियो के दौरान तो 15 प्लस में ही बेटर निकल के आएगी, फास्टर फोकस करता है ये, जबकि इसमें कोई लाइडार स्कैनर भी नहीं दिया है अलग से, जैसे 15 प्रो और प्रो मैक्स के अंदर दिया, तो इसमें भी यही विनर है। लेकिन 15 प्लस मैक्रो वीडियो नहीं ले सकता, Pixel 8 Pro ले सकता है, तो इस मामले में पीछे रह जाता है। सेल्फीज की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे 15 प्लस की सेल्फी मुझे काफी बेहतर लगी Pixel 8 Pro के मुकाबले, लेकिन Pixel 8 Pro ने डायनामिक रेंज बेटर तरीके से यहाँ पे मेंटेन किया है। आप पीछे बादलों को देख सकते हैं आसमान में, लेकिन जो फोटो है क्लिक करते ही जिसमें बेटर निकल के आती है वो है 15 प्लस। और सेल्फी में अगर पोर्ट्रेट की बात करें हम, तो यहाँ पे एज डिटेक्शन जो है बेटर है Pixel 8 Pro में, और यहाँ पे ये जो पोर्ट्रेट सेल्फी है ये बेटर निकल के आई है Pixel 8 Pro के अंदर। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस से ली गई फोटो के अंदर लैंडस्केप में मुझे 15 प्लस की फोटो बेटर लगी। दोनों फोन अपने मेन कैमरा से 50 मेगापिक्सल और 48 मेगापिक्सल की फोटो ले सकते हैं, 15 प्लस 48 मेगापिक्सल की। तो हम जब 400% जूम इन करते हैं तो यहाँ पे मुझे 15 प्लस में ज्यादा क्लैरिटी देखने मिली। ये सरप्राइजिंग लगा मुझे, क्योंकि मेगापिक्सल का एडवांटेज Pixel 8 Pro के पास है। पोर्ट्रेट फोटोज की बात करें तो Pixel 8 Pro 1.5x में फोटो लेता है और 15 प्लस जो है 1x में। तो ये जो पोर्ट्रेट फोटो है ये बेटर निकल के आई है Pixel 8 Pro में 1x और 1.5x का अगर हम कंपैरिजन करें तो। अगर वहीं पे 2x वाला कंपैरिजन हम करें तो यहाँ पे मुझे 15 Plus की जो फोटो है वो बेटर लगी है। 5x में Pixel 8 Pro portrait photos नहीं ले सकता, आप उसको बाद में एडिट पे जाके पोर्ट्रेट बना सकते हैं, वो अलग बात है। मैक्रो फोटोग्राफी की बात करें तो Pixel 8 Pro में ये पॉसिबल है और अच्छी फोटोज भी लेता है। 15 Plus इसमें फेल है क्योंकि इसमें वो सेंसर दिया ही नहीं है और मैक्रो फोटोज ये नहीं ले सकता। नाइट टाइम में सेल्फी वीडियोस की अगर बात करें तो वो Pixel 8 Pro में बेटर आती है और रियर फेसिंग कैमरा से वीडियो की बात करें तो 15 Plus में बेटर निकल के आती है। अब डिपेंड करता है आप पे कि कौन सा कैमरा आप ज्यादा यूज करेंगे, उसके हिसाब से आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। यहाँ पे नाइट सेल्फीज की बात करें तो वो Pixel 8 Pro में बेटर निकल के आई है और पोर्ट्रेट फोटो भी जो है Pixel 8 Pro में बेटर निकल के आई है, लेकिन उसमें लेंस फ्लेयर जो है काफी ज्यादा लगा मुझे 15 Plus के मुकाबले। रियर कैमरा से ली गई फोटो और पोर्ट्रेट फोटो दोनों ही Pixel 8 Pro में बेटर निकल के आई है। और नाइट मोड में ली गई ये एक टेंट की फोटो है जो कि Pixel 8 Pro में ज्यादा ब्राइट है, 15 Plus में उसको एक्चुअल जो शॉट था वैसा दिखाया, मतलब शेडोज वगैरह अच्छे से मेंटेन किया है। अब आपकी पर्सनल चॉइस हो सकती है किस टाइप का आपको आउटपुट चाहिए। Camera Comparison आपने देख लिया गाइस, आपको इसमें क्या समझ में आया मुझे आप कमेंट करके जरूर बताना। और अगर आपको ऐसा लगता है कि मैंने अपना ओपिनियन आपके ऊपर थोपा है तो आप पूरा Camera Comparison जो मैंने दिखाया आपको 5-6 मिनट का वो आप म्यूट पे देख सकते हैं। तो आपका Verdict क्या है वो मुझे बताना जरूर आप कमेंट सेक्शन में, क्योंकि मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी ये Pixel 8 Pro जो है कैमरा का किंग नहीं लग रहा है। डेफिनेटली ये कुछ मामलों में 15 Plus से बेटर है फोटोग्राफी में, लेकिन वीडियोस के अंदर कंप्लीटली जो है ये फेलियर साबित होता है 15 Plus के सामने। अगर आपको वीडियोस इंपॉर्टेंट है तो आपको 15 Plus के लिए ही जाना चाहिए। और जो ऑनेस्ट ओपिनियन है मेरा, मैं वही आपके सामने रख रहा हूँ, क्योंकि आप अगर गलत चीज लेंगे तो आपका बहुत भारी नुकसान हो जाएगा, मेरा नुकसान नहीं होगा, मेरा फायदा भले ही ना हो, मेरा नुकसान नहीं होगा। इसलिए मैं आपको ये बोलना चाहता हूँ कि वीडियोस अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, 15 Plus आपके लिए जो है ये बेस्ट चॉइस रहेगी। इसके बाद फिर से उस बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों जो है Pricing और Strorage. स्टार्टिंग में बात किया था, अब फिर से बात कर लेते हैं कि यहाँ पे वन ट्वेंटी एट जीबी का Strorage वेरिएंट जो कि एक सिंगल ऑप्शन यहाँ पे गूगल ने दिया है वो बहुत ही गलत किया है Pixel 8 Pro के अंदर। फ्लैगशिप लेवल का डिवाइस 1 लाख प्लस आप उसके लिए पैसे दे रहे हो और सिर्फ वन ट्वेंटी एट जीबी का Strorage. यहाँ पे मेरा ये फोन जो है ये प्राइमरी डिवाइस नहीं है, मैंने इसमें अपने एप्लीकेशन पे पूरे डाला हुआ नहीं है, तब भी ये आधा Strorage जो है अपना फुल कर चुका है। तो यहाँ पे ये बहुत बड़ा लेट डाउन है और शायद इसी वजह से बहुत सारे लोग जो है Pixel 8 Pro नहीं खरीदेंगे। और अगर Pricing की बात करें तो उसमें भी एडवांटेज जो है वो iPhone 15 Plus के पास है। ना सिर्फ ये सस्ता है बल्कि अगर आप सेम पैसा देना चाहते हो तो उसमें भी 2-3 हजार बचा के आप जो है इसके लिए जाके two fifty six GB storage variant ले सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों Verdict पे कि कौन सा फोन आपके लिए बेटर है, 15 Plus बेटर है या Pixel 8 Pro बेटर है। सिंपल सी बात है दोस्तों कि कंपैरिजन देख के आप समझ गए होंगे काफी सारे पैरामीटर्स में 15 Plus बेटर है, कुछ पैरामीटर्स में Pixel 8 Pro बेटर है। वो कुछ पैरामीटर्स कौन से है, कुछ फोटोज जो है स्टिल फोटोज वो बेटर लेता है ये, और यहाँ पे Display जो है इसके अंदर वो बेटर मिलता है 15 Plus के मुकाबले। लेकिन ओवरऑल एक बेटर पैकेज आपके लिए जो है वो 15 Plus ही रहेगा। इसमें आपके पैसे भी बचते हैं, हायर Strorage वेरिएंट भी मिलते हैं आपको। साथ ही यहाँ पे वीडियोग्राफी काफी अच्छी है, फोटोग्राफी में ज्यादा पीछे नहीं है उसके मुकाबले, Performance बेटर है, Battery लाइफ आपको काफी बेटर देखने मिलती है इस पे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसमें नेटवर्क Performance बहुत ही अमेजिंग आपको देखने मिलने वाला है, जो कि Pixel 8 Pro की कमजोरी है। आप देखिए बहुत सारे रिव्यूअर्स जिन्होंने ये फोन लिया है वो लोग कंप्लेन कर रहे हैं इसमें नेटवर्क Performance सही नहीं है, 5G हो 4G हो, ये फोन आपको कभी भी धोखा देता है और ओवरहीट होता है इसके चिपसेट की वजह से, जिसकी वजह से इसकी Battery लाइफ भी अच्छी आपको देखने नहीं मिलती। तो ये सारे फैक्टर्स को भी आपको कंसिडर करना चाहिए जब आप इतना पैसा डाल रहे हो एक फोन के पीछे। तो मेरी चॉइस दोस्तों क्लियरली 15 Plus है।
आपकी चॉइस कौन सी है मुझे कमेंट करके बताना। आपको इनमें से कोई भी फोन लेना है तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए दोनों के लिंक्स आप वहां से परचेस कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.